दोस्तों, depression, एंजाइटी और स्ट्रेस एक ऐसी मानसिक स्थिति है जिसका शिकार बच्चों से लेके बुजुर्गों तक कोई भी हो सकता है। हर व्यक्ति की अपनी अपनी समस्याएं होती हैं और व्यक्ति उन समस्याओं को ख़त्म करने की कोशिश भी करता है, लेकिन जब कोशिश करने के बाद भी अपनी अपेक्षा के अनुसार परिणाम नहीं मिलता है तो व्यक्ति को धीरे-धीरे depression होने लगता है। फिर तनाव, अनिद्रा एवं बहुत जल्दी भावुक हो जाने जैसी समस्याएं व्यक्ति के जीवन में उत्पन्न हो जाती हैं और वह अपना काम भी मन लगाकर नहीं कर पाता। इस वीडियो में आपको जानने को मिलेगा depression से निजात पाने के पांच अचूक उपायों के बारे में, इसलिए वीडियो अंत तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका fit world health care में। दोस्तों, आज के समय में भी बहुत से लोग ऐसे ही हैं जो कि depression को गंभीरता से नहीं देखते। इस मानसिक स्थिति को वही समझ सकता है जो इस समस्या का सामना कर रहा है, लेकिन अगर व्यक्ति ठान ले कि उसको depression से बाहर आना है और जिंदगी में आगे बढ़ना है तो वह धीरे-धीरे depression से बाहर आने लगता है और दोबारा से एक सामान्य जीवन जीने लगता है। बहुत से सेलिब्रिटीज ने भी depression का सामना किया है और उससे बाहर भी निकले हैं। अगर आप इस स्थिति से बाहर आना चाहते हैं तो आपको इसको फिजिकली और मेंटली दोनों तरीकों से ट्रीट करना पड़ेगा। depression से बाहर आने के लिए सबसे पहले व्यायाम शुरू कर दें। दिन में कम से कम आधे से एक घंटा किसी भी तरह का व्यायाम जरूर करें तथा 10 से 15 मिनट कपालभाति एवं अनुलोम विलोम भी करें। अगर आप ये व्यायाम और प्राणायाम सुबह की धूप में करेंगे तो depression से बाहर आने में ज़्यादा मदद मिलेगी। जब हम पांच महाभूतों के संपर्क में आते हैं तो हमारी बॉडी को अच्छा महसूस होता है, इसलिए प्रतिदिन स्नान जरूर करें। और अगर आपको कोई और बीमारी नहीं है तो आप गर्मियों के समय में दिन में दो बार भी स्नान कर सकते हैं तथा खाली समय में अपना मनपसंद म्यूजिक सुनें। ऐसा करने से हमारा माइंड रिलैक्स होता है एवं डोपामिन और सेरोटोनिन हार्मोन्स का सिक्रीशन बढ़ता है जो कि फील गुड हार्मोन्स होते हैं। अगर आप खुले मैदान में अपने घर की छत पर या पार्क में टहलते हुए म्यूजिक सुनेंगे तो यह depression से बाहर निकलने में काफी सकारात्मक प्रभाव प्रदर्शित करेगा। इसके साथ साथ अपने खान पान में भी बदलाव करें। संतुलित आहार, हरी सब्जियां, सीजनल फ्रूट्स और ड्राई फ्रूट का सेवन अच्छी मात्रा में करें तथा पैकेट फूड, जंक फूड एवं तली भुनी चीजों के सेवन से परहेज करें ताकि आपका पाचन तंत्र दुरुस्त रहे, क्योंकि पाचन तंत्र में गड़बड़ की वजह से भी हमारी मानसिक स्थिति पर बुरा प्रभाव पड़ता है। आप अपने खान पान में शकरकंदी, गाजर, ब्रोकली, पालक और शिमला मिर्च आदि सब्जियों का सेवन ज़्यादा करें। संतरा, आंवला, कीवी, एवोकाडो और स्ट्रॉबेरी जैसे फलों का सेवन depression की समस्या में गुणकारी होता है। इसके अलावा नींबू, ओट्स, अखरोट, फ्लैक्ससीड तथा गाय का दूध, घी, दही एवं पनीर जैसे खाद्य पदार्थों का सेवन भी depression से बाहर निकालने में प्रभावशाली होता है। इनके सेवन के साथ साथ इस चीज का भी ध्यान रखें कि आपकी बॉडी हाइड्रेट रहे। भोजन के एक घंटे बाद ही पानी पिएं, भोजन के बाद 15 से 20 मिनट वज्र आसन करें तथा किसी भी प्रकार के नशे से बच के रहें। इंस्पिरेशनल वीडियोस देखना तथा प्रेरणादायक बुक्स पढ़ना भी depression की स्थिति में अत्यंत कारगर होता है, इसलिए दिन में कम से कम आधा घंटा इंस्पिरेशनल वीडियोस देखने के लिए या इंस्पिरेशन बुक पढ़ने के लिए ज़रूर निकालें। आप अपनी हॉबी को भी फॉलो कर सकते हैं, जैसे singing, dancing, painting, swimming, skating, कोई स्पोर्ट्स या कोई म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट प्ले करना आदि। ऐसा करने से आपको काफ़ी खुशी मिलेगी तथा आपका तनाव भी दूर हो जाएगा। दोस्तों, जिस समस्या का समाधान हम बार-बार कोशिश करने के बाद भी नहीं निकाल पाते, उसको ईश्वर के ऊपर छोड़ देना चाहिए और अपने जीवन में आगे बढ़ना चाहिए। आप businessman, self employed, employee, student, home maker या जो भी हो, अपने काम को पूर्ण निष्ठा और मेहनत से करें। depression, एंजाइटी और स्ट्रेस का असर अपने काम पर ना होने दें। ऐसा करने से आपके दिमाग में फालतू के विचार नहीं आएंगे और धीरे-धीरे आपकी समस्याएं भी दूर हो जाएंगी तथा आप depression से भी बाहर आ जाएंगे और फिर से एक खुशहाल जीवन जीने लगेंगे। इन पांच अचूक उपायों को अपनाकर आप कुछ ही महीनों में depression से पूर्ण रूप से बाहर आ जाएंगे। लेकिन अगर इन उपायों को अपने जीवन में अपनाने के बाद भी आप पूर्ण रूप से depression से बाहर नहीं आ पाते हैं तो आप किसी अच्छे साइकोलॉजिस्ट, साइकाइट्रिस्ट या नेचुरोपैथिस्ट से कंसल्ट करें ताकि वह आपकी समस्या का अच्छे से डायग्नोस करके आपका ट्रीटमेंट कर पाएं। depression एक बीमारी की तरह है, इसलिए आप निश्चिंत होकर बिना किसी चिंता के डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपका कोई सवाल है तो आप निश्चिंत होकर कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, क्योंकि आपका एक लाइक हमें बहुत मोटिवेट करता है। और ऐसी ही सेहत एवं ayurveda से जुड़ी जानकारी जानने के लिए fit world health care को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि जब भी नई वीडियो अपलोड हो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। आप हमें सोशल मीडिया हैंडल्स पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहां पर भी आपको नई वीडियो से संबंधित जानकारियां मिलती रहेंगी। सोशल मीडिया का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मिलते हैं आपसे फिर किसी असरकारी जानकारी के साथ। धन्यवाद।